हेलो दोस्तों दोस्तों कहानी को सुनते सुनते वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अरे माँ जी, मेहनत तो हम करते हैं और हमारा मेहनताना आप जेठ जी को दे देती हैं। आपको तो पता है पशुपालन करने में कितनी मेहनत लगती है। दिन में तीन बार तो गाय भैंस को चारा डालना पड़ता है, तब जाकर हम दूध और घी का आनंद ले पाते हैं और थोड़ा दूध और घी बेचकर बच्चों को भी पढ़ा रही हूँ। और आप हैं कि जब भी जेठ जी आपसे मिलने आते हैं, आप उनको मेरे द्वारा इकट्ठा किए गए घी ऐसे ही दे देती हैं। माँ जी, जरा हमारे बारे में भी सोचा करो, सौम्या ने अपनी सास लीला जी को समझाते हुए कहा। सौम्या की सास लीला जी की आदत थी कि जब भी बड़ा बेटा जो सरकारी नौकरी में था और अपने बीवी बच्चों के साथ शहर में रहता था, जब भी माँ से मिलने आता तो माँ जी एक दिन पहले ही अपनी बहू सौम्या से कह देती थी कि बहू, कल दूध मत बेचना और जो तूने घी इकट्ठा कर रखा है वह भी दे देना, शहर में शुद्ध घी कहाँ मिलता होगा। अपनी सास की बात सुनकर सौम्या को गुस्सा आता था। गुस्सा आना वाजिब भी था। वह अकेले कमाने वाली थी। पति की एक हादसे में मौत हो गई थी। अब बेचारी सौम्या के ऊपर ही अपने बच्चों के लालन पालन और भविष्य को संवारने की जिम्मेदारी थी और सास की जिम्मेदारी भी उसी के ऊपर थी। सास की हारी बीमारी का खर्चा भी वही उठाती थी, लेकिन फिर भी सास को शहर में रहने वाले जेठ जेठानी ही अच्छे लगते थे। अगर सौम्या अपनी सास के लिए जान भी हथेली पर रख दे तो भी सास यही कहेगी कि तूने मेरे लिए किया ही क्या है, और जेठानी जी कुछ भी ना करें तो भी उसके गुणगान सारे गांव में गा कर आती। सौम्या अकेले कमाने वाली थी। चार लोगों का पेट पालने के लिए दूध घी बेचकर पैसा कमाती थी ताकि बच्चों को पढ़ा लिखा कर काबिल बना सके। लेकिन सास की आदत इतनी गंदी थी कि वह कुछ सोचती समझती नहीं थी। बड़े बेटे पर लाड़ जताने में कोई कमी ना रह जाए, इसलिए जेठ जी के लिए दूध और घी भेज दिया करती थी। आज भी जब शहर से जेठ जी आए तो बस सास शुरू हो गई, लगी लाड़ जताने। लेकिन जेठ जी ने यह नहीं सोचा कि अपनी माँ के लिए आधा एक किलो कुछ फल ही साथ ले चलूं। बस खाली हाथ आते और भरे हाथों से जाते। जेठ जी को भी तो जरा सोचना चाहिए कि यह मेहनत करती है तो इसकी मेहनत का कुछ तो देता चलूं। और फिर शहर में कौन सा दूध और घी की कमी है, जहां पैसा खर्च किया वहां सब आराम से मिल जाता है, लेकिन यहाँ तो हर महीने फ्री में मिल जाता है। फ्री में मिली चीज़ किसे बुरी लगती है।
जेठ जी को देखकर सौम्या अंदर ही अंदर आग बबूला हो रही थी। सौम्या की बातों से सास के कानों में जू तक नहीं रेंगी और बांध दिया बेटे को सौम्या के मेहनत का दूध और घी। बस ऐसे ही चल रहा था। एक दिन सौम्या के सास की तबीयत खराब हो गई। गांव में कोई बढ़िया डॉक्टर नहीं था, इसलिए सौम्या ने सोचा जेठ जी के पास ही भेज दूं ताकि शहर में माँ जी का अच्छे तरीके से इलाज हो सके। सौम्या ने अपने जेठ जी को फ़ोन करके खबर दी तो वह शाम तक गांव आ गए और अपनी माँ को शहर ले गए। बड़े बेटे ने शहर ले जाकर माँ को डॉक्टर से दिखाया। डॉक्टर ने कहा, घबराने की कोई बात नहीं है, बस थोड़ी सी कमजोरी है, इनका समय पर खाने पीने का ध्यान रखना होगा और थोड़े दिन आराम करना होगा। उसके बाद बड़ा बेटा संजय माँ को अपने घर ले गया। घर ले जाते ही सास को देखकर बड़ी बहू सविता का मुंह फूल गया और बेमन से अपनी सास का पैर छूकर उन्हें अंदर आने को कहा। उनको एक कुर्सी देकर बैठने के लिए कहा और अपने पति संजय को दूसरे कमरे में आने का इशारा किया। संजय दूसरे कमरे में आया तो सविता उसके ऊपर चिल्ला पड़ी, अरे डॉक्टर को दिखाने के बाद इस बुढ़िया को यहाँ लाने की क्या ज़रूरत थी, इसे गांव ही छोड़ आते। तुम्हें तो पता है ना शहर में रहना कितना मुश्किल है, शहर में कितने खर्चे हैं, कितनी महंगाई है और फिर हम जैसे आज़ादी से रहते हैं वैसे रह भी नहीं पाएंगे। इनको यहाँ लाने से पहले एक बार मुझसे पूछते तो सही। सविता ने गुस्से से कहा। अरे दो चार दिन की तो बात है, फिर मैं माँ को खुद ही गांव छोड़ आऊँगा, संजय ने कहा। सविता ने बेमन से हाँ कर दी। लेकिन सुनो जी, माँ जी के ऊपर ज़्यादा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है, बुढ़ापा है, कमजोरी तो होगी ही ना, इनके ऊपर ज़्यादा खर्चा करने का कोई फ़ायदा नहीं। सास लीला जी सविता की सारी बातें सुन रही थी और मन ही मन सोच रही थी कि मैं भी कितनी पागल थी। जिस बहू बेटे को मैं हमेशा गांव से कुछ ना कुछ भेजती रहती थी, आज उस बहू के पास मेरे लिए कुछ भी नहीं है। मेरे आते ही अपने खर्चे गिनाने लग गई। एक गांव में रहने वाली मेरी बहू सौम्या है जो कभी भी किसी बात के लिए मुझे मना नहीं करती है। उसने कभी खर्चा नहीं गिनाया, बस समझाती है कि माँ जी दूर के ढोल बस सुहावने लगते हैं, कभी जेठानी जी के पास जाकर कुछ दिन रह कर आना, तब आपको पता चलेगा कि कौन क्या है। लीला जी ने आंखों में आंसू लेकर बेटे संजय से कहा कि बेटा मुझे मेरे गांव ही छोड़ा, मुझे शहर के हवा पानी की आदत नहीं है। कहीं मेरी तबीयत और बिगड़ गई तो तुम लोगों को परेशानी हो जाएगी और मैं नहीं चाहती कि तुम लोग मेरी वजह से परेशान हो और तुम्हारा खर्चा बढ़े। मैं तुम दोनों पर बोझ नहीं बनना चाहती। बेटा संजय लीला जी को गांव छोड़ गया। लीला जी अपनी बहू सौम्या के गले लगकर रोने लगी।
क्योंकि लीला जी को समझ आ गया था कि बेटा ने बेटा होकर भी अपना फ़र्ज नहीं निभाया और एक बहू सौम्या जिसने हमेशा एक बेटे होने का फ़र्ज निभाया और आज भी निभा रही है। कभी मुझे महसूस ही नहीं होने दिया कि मैं उसकी सास हूँ, बल्कि माँ के जैसा मुझे मान सम्मान देती है। और मैंने क्या किया, इसकी मेहनत का भी उन लोगों को खिला दिया जो लोग सिर्फ नाम के मेरे अपने हैं। अब तो सास ने भी ठान लिया कि जैसे के साथ तैसा ही करना है। बेटा संजय हर महीने मिलने आता, लेकिन अब उसे घी के नाम पर ठेंगा ही मिलता। अब जेठ जी को घी मिलना बंद हो गया तो सौम्या भी हर महीने घी बेचकर अच्छे पैसे कमाने लगी। सास भी उसकी मदद करने लगी और पशुपालन से ही सौम्या ने अपने बच्चों को पढ़ाया लिखाया और काबिल बनाया। धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ कहानी पसंद आई होगी।